बाबा राम रहीम जो कभी रॉक स्टार हैं तो कभी फिल्म स्टार जब बाबा भक्तों के बीच होते हैं तो वो लव जारजर बन जाते हैं बाबा गाना गाते हैं और जम कर हसी मजाग भी करते हैं लेकिन कोई बाबा की हसी उडा दे या उनकी नकल उतार दे तो बाबा को आज जाता है घुसा बाबा की नकल करनी के वज़ह से कपिल शर्मा की टीम के मेंबर कीकू शारदा की जान आफत में पढ़ गई थी एक टीवी शो में कीकु शार्दा ने रामरहिम की मूवी MSG2 के एक सीन पर कॉमेडी एक्ट किया आम लोगों ने तो कीकु की कॉमेडी पर ठाके लगाए लेकिन इससे बाबा रामरहिम के भक्तों की भावनाएं आहात हो गई बाबा के भक्तों ने कीकु पर डेरा प्रेमियों की भावनाओं को ठेस पहुचाने के आरोप में केस दर्श कर दिया पुलिस ने कीकु को गिरफतार किया और मुंबई से हरियाना लेकर चली गई जिसके बाद कीकु को कोट लाया गया तो वहाँ डेरा के 5000 समर्थक जमा हो गए कोट ने पहले कीकु को 14 दिन की जूडिशियल कस्टडी में भेजा लेकिन मीडिया में मामला उचलने के बाद कीकु को बेल मिल गई इस experience को शेर करते हुए बाद में कीकु ने कहा था कि उन्हें कोट में बाबा के समर्थकों को देखकर डर लग रहा था इसके बाद कीकु ने राम रहीम से अपील की थी कि वो मीडिया के सामने आकर एक कलाका के बक्ष में खड़े हो लेकिन बाबा तो बाबा है बाबा ने भी कीकु से माफी मांगनी के लिए कहा कीकु को अपनी जान छुडानी थी तो कीकु ने माफी मांग भी ली